नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश पोयम। जी हाँ बच्चों, हम लोग पढ़ेंगे इंग्लिश की कविता बहुत ही प्यारी सी आफ्टर अ बाथ। इसका मतलब है कि हम नहाने के बाद क्या-क्या करते हैं। तो आइए हम इसको कविता के माध्यम यानी इंग्लिश पोयम से जानते हैं। तो चलिए हम लोग कविता शुरू करते हैं। After my bath I try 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 to wipe myself till I am dry dry dry. After my bath I try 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 to wipe myself till I am dry dry dry. Hands to wipe and fingers and toes and two wet legs and a shiny nose. Hands to wipe and fingers and toes and two wet legs and a shiny nose. Just think how much less time I would take if I were a dog and could shake, shake, shake. Just think how much less time I would take if I were a dog and could shake, shake, shake. हाँ तो प्यारे बच्चों, आपको यह कविता इंग्लिश की सुनने में तो बहुत अच्छी लगी होगी, पर हिंदी में आपको मैं इसको एक्सप्लेन कर देती हूँ। आइए जानते हैं। आफ्टर माई बाथ, इसका मतलब है कि मेरे नहाने के बाद आई ट्राई ट्राई ट्राई, मैं कोशिश करता हूँ। टू वाइप माई सेल्फ, अपने आप को पोंछने के लिए, जैसे आप भी नहाने के बाद अपने आप को पोंछने के लिए बहुत स्ट्रगल करते होंगे। वेरी गुड। वैसे ही बच्चों उसने बोला है till I am dry dry dry, जब तक मैं सूख नहीं जाता हूँ तब तक मैं अपने आप को तौलिए से पोंछता हूँ। हैंड्स टू वाइप, मैं अपने हाथों को पोंछता हूँ। एंड फिंगर्स एंड टोज़, और अपनी उंगलियों को और टोज़ को पोंछता हूँ। एंड टू वेट लेग्स, और मेरे दोनों पैरों को भी, गीले पैरों को भी पोंछता हूँ। और अपने शाइनी नोज़ को भी पोंछता हूँ, यानी अपने नाक को भी पोंछता हूँ। फिर just think how much, just think मतलब मैं सोचता हूँ, how much less time I would take if I were a dog, मैं कितना टाइम लेता इसको करने के लिए अगर मैं एक डॉग यानी कुत्ता होता। And could shake shake shake, और मैं ऐसे अपने आप को हिला रहा होता। हाँ बच्चों, तो आपको समझ में आया इसका मतलब? तो मुझे बताइएगा आपको यह English poem after a bath कैसी लगी। धन्यवाद।